आज मैं जो स्टॉक डिस्कस करने वाला हूं वो मुझे लगता है कि आपके इंटरेस्ट का जरूर होने वाला है, क्योंकि इसके आईपीओ के वक्त बहुत ही यूफोरिया बना था मार्केट में और बहुत सारे लोगों ने एप्लीकेशन किए थे और उसके बाद से ये स्टॉक में गिरावट देखने को मिली। तो ये स्टॉक है PAYTM। तो PAYTM का आज चार्ट एनालिसिस करेंगे। मेरा नाम है Mandar Jamsandekar और आपका स्वागत है इस यूट्यूब सेशन में। मेरे पीछे आपको PAYTM का चार्ट देखने को मिल जाएगा। ये देखिए, लिस्टिंग से अगर आप देखो तो एक डाउन ट्रेंड में ये स्टॉक बना हुआ था। ये मैं ट्रेंड लाइन प्लॉट कर देता हूं ताकि आपको ये ट्रेंड पूरा दिख जाए। तो एक डाउन डाउन ट्रेंड में ये स्टॉक बना हुआ था और लेटेस्ट वाला अगर आप चार्ट देखो, यानी पिछले तीन चार महीनों का चार्ट देखो, तो आपको समझ में आ जाएगा कि एक साइडवेज काइंड ऑफ कंसोलिडेशन में बना हुआ है। ये देखिए, मैं यहाँ पे एक रेक्टेंगल प्लॉट कर देता हूं, यानी ये आपको साइडवेज जो है ये भी पीरियड जो है वो आपको क्लियरली दिख जाएगा, है ना। ये साइडवेज में है बना हुआ। तो एक बेस बनाने की कोशिश क्लियरली आपको ये चार्ट पे यहाँ पे दिख जाएगी। तो इनिशियली आप देख सकते हैं एक डाउन ट्रेंड और उसके बाद एक बेस बनाने की कोशिश। अब जब कोई भी स्टॉक एक बेस बनाने की कोशिश करता है तब ऐसे उसका मतलब होता है कि ये जो गिरावट है, ये गिरावट फिलहाल तो रुक गई है और प्राइस ने, प्राइस और यानी टेक्निकल और फंडामेंटल जो यानी बिजनेस और प्राइस, ये दोनों का एक बैलेंस प्राइस ने ढूंढ लिया है। तो इ, इ, तब ये जाके प्राइस जो है इस तरीके का एक बेस बनाने की कोशिश करता है। तो अगर ये चार्ट देखते हैं तो थोड़ा ये और जूम करके मैं आपको ये दिखा देता हूं। ये देखिए, अब ये पिछले तीन चार महीनों का चार्ट आपको क्लियरली दिख जाएगा। अब यहां पे दो चीजें हैं। एक तो क्या है कि ये एक रेजिस्टेंस बना हुआ था, आ, ये 676, 677 इस तरीके का ये लेवल है। ये देखिए, ये मैंने हॉरिजॉन्टल लाइन प्लॉट कर दी। अब इसके ऊपर वाला जो लेवल है ये 719 का है। तो आज जो मेरे तरफ से आपको अपडेट मिला कि स्टॉक ने ये 676, 677 वाला रेजिस्टेंस ब्रेक करके ऊपर चला है और अगला जो पड़ाव है वो 719, 720 का है, तो वो कहां से आ गया? तो आप देख सकते हैं ये ये लेवल्स हैं और यहां से वो हमें लेवल्स मिली थी। तो एक तो इस तरीके के रेजिस्टेंस है, ये ब्रेक होने के बाद उसके ऊपर के लेवल्स एक्टिवेट हो जाएंगे। 798 है, फिर 847 है, इस तरीके की लेवल्स आगे वाली जो लेवल्स हैं वो भी एक्टिवेट हो जाएंगे। अब करंट वाला चार्ट देखते हैं तो यहाँ पे एक ट्रेंड लाइन भी प्लॉट हो सकता है। तो यानी पिछले तीन महीने के जो टॉप्स हैं वो ज्वाइन करके ये देखिए, ये मैंने यहाँ पे एक ट्रेंड लाइन प्लॉट कर दी, इसको भी बोल्ड कर देता हूं और इसको भी रेड कर देता हूं।
अब क्या हुआ है कि आज के दिन में स्टॉक इसके ऊपर चला, यानी जो मैंने आपको अपडेट भेजा वो भेजने पीछे रीजन ये था कि ये जो रेजिस्टेंसेस है, तो पहला वाला रेजिस्टेंस कहां पे था तो 653 के लेवल पे था, दूसरा वाला रेजिस्टेंस कहां पे था तो 676, 677 के लेवल पे था। ये लेवल्स ब्रेक करके स्टॉक इसके ऊपर चल रहा था और इसलिए मेरी तरफ से आपको अपडेट मिला, और वो है 7919 का। तो अगर ये चार्ट देखते हैं तो आपको इस चार्ट पे ट्रेंड चेंज अपवर्ड ब्रेकआउट भी देखने को मिलेगा। उसका डिटेल एनालिसिस जो है आपको शाम को प्रिसिजन असिस्ट में ऊपर में मिल जाएगा। लेकिन अगर आप मेरे मेंटरशिप प्रोग्राम के मेंबर ना हो, आप अगर प्रोविजन नहीं यूज करते हैं तो ये लेवल्स आपने ध्यान रखनी है। इसमें एक Short Term वाली Opportunity बन रही है और ये Opportunity आपने मिस नहीं करनी है। ध्यान रखना है हर एक ट्रेड लेते समय स्टॉप लॉस के साथ काम करना है। और स्टॉप लॉस कहां पे होगा तो स्टॉप लॉस सीधी बात है, स्टॉप लॉस का लॉजिक एकदम सिंपल है। इस कारण से मैं ट्रेड लेता हूं, वो कारण अगर फेल हो जाता है तो मैंने बाहर निकल जाना है उस ट्रेड में से। तो अगर मैं 676, 7, 677 का ब्रेकआउट अगर देख के मैं ट्रेड ले रहा हूं तो मेरा 663, 664, 665 इस तरीके का कुछ तो एक स्टॉप लॉस होना जरूरी है। तो वो स्टॉप लॉस रखना है। वो स्टॉप लॉस ट्रिगर होता है तो मैंने बाहर निकल जाना है। ऊपर में ये स्टॉक कहां तक चल सकता है तो अगला पड़ाव जैसे मैंने कहा 719 का है, ये, ये वाला जो रेड कलर का जो हॉरिजॉन्टल लाइन है वो, ये ब्रेक होने के बाद उसके बाद 798 का इसमें टारगेट बनेगा। तो ये लेवल्स हैं और ये एक बढ़िया सी Opportunity बन रही है Short Term चार्ट पे। ये है PAYTM आज का स्टॉक आपके लिए। अगर ये वीडियोस पसंद आते हैं आपको तो इनको थम्स अप दीजिए और सबसे इंपॉर्टेंट आपके दोस्तों के साथ शेयर भी कीजिए ताकि उन्हें भी पता चले इस तरीके से एनालिसिस सिंपल हो सकता है और Opportunity PAYTM में बन रही है। आपने मुझे इस वीडियो में ज्वाइन किया इसलिए आपका धन्यवाद। आपका Mandar Jamsandekar.